कि नमस्कार जे जनेंदुल जेश्री महाकाल स्वागत आप सभी का मेरे इस वीडियो में जहां पर रमाचीत करेंगे स्टॉक मार्केट की स्टॉक मारकेट की कल की रणनीकिप की पर बाचित करने के पहले हमने आज के लिए क्या रणड्यप्टिया इती क्या बेंक निफ्टि के शापर पोन आपक ही और वाज बात करेंगे लेकिन मैं evolved consumption के爍ा ऐसकते हैं तो चले पहले कैंगे सप्टेट नि य की निफ्टी का basa White सीमी तैरे में काम का चल्राइए आच्छा ये वीडियो में जो अभी बोल रहा हूँ ये फोड़ी सी इरएट्ट है लेकिंद मैं भूट सब्सक्राइब और खुशी की वज़ा कोपर एंसे खुब अच्छा मुनाफ़ा बनाया तो सोचा आप अगर आप लोग में से कोई सब्सक्राइब और आप लोगों का पैसा बनता है तो मैं बहुत खुश होता हूं चलिए बात करेंगे पहले निफ्टी का सपोर्ट लेवल लिए था पंदरा साथ सो बैंतालिस का लोग पोस्ट वापंदरा आठ सो त्रेपन का अपना पहला राइस्टन सा पंदरा सा आठ सो पंदरा आठ सो पचत्तर की इर्दगिर्दी घुम्रता इंफेक्ट बंदरा आठ सो गत्तर के आसपास की क्लोजिंग हुई है दूसरा रेस्टन से लिए था सोलह जार का वहां तक का तो दम खम नहीं बता पाया पंदरा नो सो नो का इसने हाई पोस्ट किया है कल की इसके ज बूसे ज़हा रहे हैं 15795 जानवे 15740 15940 का रचिंस 15 975 का दूसरा राइस्टन स मैं जी कल विगर लास्ट पर डिस्कॉस करूंगा च्टॉक स्पेसिफिक की रणनीति के बात तो निफ्टी के सपोर्ट रेस्टन के लिए रहे हैं बात करूंगा पहले बैंक बंद करूंग लिए था 34850 का आज का लोग वोस्ट को है 34960 का रेस्टन्स लेवल लिए था 35525 का 35425 करेशने हाई पोस्ट किया है magical figure को टचने कर पा रहा है और निप्टी magical figure को नीचे के बाज़ी में टचने कर पा रहा है बैंक निफ्टी magical figure को ऊपर के बाज़ी में टचने कर पा रहा है magical figure क्या होते है magical figure हमारे ऐसे figure होते है जिसके नीचे चलने पर बजार होता है मंदा जिसके ऊपर चलने पर बजार होता है तेज तो magical figure के साथ से तो यह एक बड़ी समस्या और यह कोई तो भी एक बड़ी पूमेंट देखने को मिल सकती है ज्यादा बड़ी मुवविश्टक्स करना थोड़ा सा घाटे का सौधा हो सकता है यहने कि अगर 300-400 पॉइंट का करेक्शन आ गया तो बहुत हो गया इस टाइप से इस टाइप का मामला लग रहा है बात करें कि आज को अच्छा हमारी स्टॉक्स की को सेल करके होल्ड नहीं कर सकते हैं जो भी बात्चीत में निफ्टी बैंक निफ्टी की करता हूं वो करेंड मंद फीजर के एक्सपारी की होती है जिस तरह से मैं अभी 24 जुन 2021 के कॉंट्रेक्ट की बात कर गा हूं स्टॉक स्पेसिफिक में आज सारे सेल कॉल के तो बाइडिफॉल्ट इंट्रटे में कट गया हूंगे आई सेसी बैंक को सेल करने का था ता 641 के आसपास 646 60 का स्टॉक लोज बोला जा 625 के टार्गेट बोले थे 646 20 का इसने हाई पोस्त किया स्टॉक लोज नहीं कर पाया 277.60 का stop loss maintain करना था 270.90 के target expect कर रहे थे माल आया 275.75 का इसने high post किया है जब अरदा proper execution हुआ होगा इस सौधे का 270.50 का इसने low post किया है target expect कर रहे थे 270.90 के 271.60.70 के आसपस इसका profit book कर वा दिया था 270.95 के आसपस की closing आई इट 1.38% का आप लोगों ने इसमें gain किया होगा तीसरा stock लिया था हमने Tata Steel Tata Steel को sell करना था 118488 के बीच में 1201 का एक छोटा दा stop loss maintain करना था 1145 के target expect कर रहे थे 1186.80 का इसने high post किया है 1160.10 का इसने low post किया है 117430 के आसपस की closing आई यहाँ पर भी आप उने 0.84% के आसपस gain किया होगा तो अगर ICC bank को Tata Steel से minus कर गिया जाए तो no profit no loss हो गया और जो VDL का 7,5% के आसपस मुनाफ़ा है वो हमारा बचत है चोता stock लिया था M&M M&M को 808 रुपे के आसपस sell करना था 813 रुपे 50 पे से इसने high post किया है 11,800 रुपे 50 का stop loss मिन्टेन करेंगे 204 30 के target expect करेंगे दूसरा stock होगा हमारा HDFC bank 1490-1494 के आसपस sell करेंगे 1490-1494 1509 का एक छोटा सा stop loss मिन्टेन करेंगे 1473 तक के target expect करेंगे तीसरा stock होगा हमारा HBI bank 432-433 के आसपस sell करेंगे 434-60 का एक छोटा सा stop loss मिन्टेन करेंगे 418 के target expect करेंगे चौता stock होगा हमारा 50 फिंसर 11825-11855 के आसपस sell करेंगे 11901 का एक छोटा सा stop loss मिन्टेन करेंगे 11470 तक के target expect करेंगे किसी ने मुझे कल आज या कल में ये comment गिया था stock की value बड़ी हो या छोटी हो अगर आपका money management सही है suppose करके आपके account में एक लाग रुप है आपको 25-25,000 रुपे के चार call ले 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 हैं जिस तरह से हम करते हैं तो 25,000 रुपे में stock price divided by 25,000 रुपे जो करेंगे number of share आएगा और जो percentage terms में return आएगा वह सेम ही होगा तो stock की value बड़ी हो या छोटी हो उससे कोई फर्क नहीं बढ़ता है तो यह कल के लिए हमारे होगा चार stocks अब मैं बात करूँगा magical figures की nifty और bank nifty के bank nifty nifty का magical figure आज के लिए था वह 11,615 का magical figure क्या होते है इसकी definition आप लोगों याद हो चुकी होगी magical figure की नीचे चलेगा तो होगा magical figure के चले ऊपर चल रहेगा तो होगा तेज 15,615 का magical figure magical figure में कोई बदलाव नहीं है जब तक nifty 11,615 वो नीचे के बाजू में break नहीं करती है जब तक मंदी की affection नहीं करनी की bank nifty का magical figure प्राइस से ऊपर है तो यह भी एक resistance की तरह काम करेगा और nifty का magical तकर नीचे है तो वो एक support की तरह काम करेगा तो यह थी हमारी stock market की कल के लिए आज updates 15 तारिक 15 मिनट हो रहे हैं 16 तारिक की update आप लोगों के सामने हाजी रहे आशा करता हूँ आप लोगो मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं पसंद आ रहे हैं तो जाते जाते प्यार मुपत भरा like का बटन जरू दबाईए subscribe करिए और अपने friends family के साथ भी share करिए ताकि वह भी मेरे दवारा बताय हुए रणनीतियों को execute करके बना सके मुनाफ़ा नीचा description box में हमारी सारी social media की link होती है especially public telegram channel पर जरू जुड़ जाए है क्योंकि उसमें जो भी बातचीत में वीडियो में करता हूँ उससे related कोई भी information होती है कोई भी update होती है तो मैं वहाँ पर जरूब post करता हूँ सिर्फ उससे related जो मैंने वीडियो में बात किये तो आप लोगों को अगर उन information अगर आप वीडियो देखकर कहीं कोई position built up करते हैं और आप उन information से up to date रणना चाहते हैं तो आपको public telegram channel पर जुड़ना पड़ेगा हो सकता है वहाँ पर 10 में से 9 messages आपके काम के ना हो लेकिन वह एक message भी आप लोगों की गाड़ी मेनत की कमाई को बचा सकता है निचे description box में कुछ company के account opening के लिंक होते हैं आप चाहें तो ने click करके अपने account open कर सकते हैं और execute कर सकते हैं मेरी में रणनीतियों को और पा सकते हैं कुछ exclusive benefits उसके लिए आपको Intellisys के customer care में संपर करना होगा Thank you so much for watching my video जै हिन जै भारत